अब तक हमने हमारे घर के लिए फ्रेमिंग जोमेटरी खड़ी कर दी है जहा पर हमने सपोर्ट्स प्रोवیट कर दी है कॉलम मेंबर्स और बीम मेंबर्स भी बना दी है अननेसेसरी मोमेंट्स रिलीज कर दी और लास्ट में हमने यहाँ पे स्टेर रूम भी बना दिया है तो जोमेटरी और प्रोपर्टी डीफाइन हो जाने के बाद हम इसमें loading प्रोवाइड करेंगे तो इसके लिए हमारा सबसे पहला step है reference load definition प्रोवाइड करना तो इसके लिए हम सबसे पहले general में जाएंगे उसके बाद में load and definition में क्लिक करेंगे फिर हम क्लिक करेंगे यहाँ पे definitions में और उसमें हम find कर सकते reference load definition इसके उपर क्लिक करके हम जाएंगे add में तो यहाँ पर हम reference load definitions add कर सकेंगे तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक word file बना के रखी है जिसका title है define reference loads मतलब loading provide करने से पहले हमें यह reference load की एक word file चाहिए जिसमें r1 to r9 यानि कि reference one load to reference nine load यह सभी types के load दिये होंगे और dead load और live load इसमें identify किये जाएंगे तो इसमें सबसे पहले r1 load define करने के लिए हमें select करना है dead load और title रखने dl self weight तो यह dl self weight हम copy कर लेंगे ctrl c फिर strategy file में यहाँ पर paste कर देंगे और यहाँ पर dead load add तो यहाँ पर हमारा r1 reference one load add हो गया है इसी तरह से हम सभी one to nine load add कर देंगे कि आओ कर देंगे नहाँ झाल और झाल कर दो कर दो धाल झाल झाल तो इस तरह से हमने R9 तक सभी reference load define कर दिये है namely first is dead load self weight dead load slab load dead load में floor finish load dead load में wall load फिर dead load में sunk load फिर dead load में OHT and LMR load फिर live load up to 3 live load above 3 and live load on terrace तो friends आज के लिए जिर्फ इतना ही wait for my next videos ग। य।